आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरीके से आप जहारखंड का रिजल्ट 10 का चेक कर से हैं फिलाल 10 हो 11 हो 12 हो या फिर 9 हो जिस क्लास का भी रिजल्ट पॉब्लिस होता है उसको कैसे चेक करेंगे और ये ओफिसियल वेब साइट है आपको किसी भी क्रोम ब्राउजर में जाना डॉट फिर जहारखंड लिखना जे एच ए आर के एच एंड फिर डॉट फिर गॉफ जी ओवी गॉफ डॉट इन फिर ब्राउजर में सर्च करने के बाद आप इस ओफिसियल वेब साइट पर पहुच जाएंगे उसके बाद से आपको रिजल्ट चेक करने के लिए फिलाल म वैसे क्लिक करेंगे वैसे आप फिर नेक्स्ट पोईज में पहुंच जाएंगे जहां पर लिखा रहाएंगा जैक रिजल्ट डॉट कॉम डॉट इन में मत जाएगा वह फर्जी वेब साइट है खुद इसके ऑफिसियल में यह अपडेट दिया गया है नोटिस के जरीए कि जो jackresults.in है वो एक फर्जी वेब साइट है उससे आप अपना रिजल्ट ना देखें इसका जो ऑफिसयल वेब साइट है जे एसी आर इस यू ल टी एस डॉट कॉम यह ऑफिसयल वेब साइट है इस पे जाए से क्लिक करेंगे वैसे आप इस पेज में पहुंच जाएंगे फिर इस पेज में पहुंचने के बाद result of examination 2020 आपको 10 का देखना तो result of annual secondary examination 2020 published on 8-7-2020 new इस पे क्लिक करेंगे अब जैसे इस पेज में क्लिक करेंगे उसके बाद आपके पास नया page open होगा जहां पे इस तरह का page आएगा और simply आपको result check करने के लिए अपना role code type करना और role number type करना जैसे यह type कर लेंगे उसके बाद आपको submit पे क्लिक करना है तो submit में क्लिक करने के बाद से आपको वहाँ पे आपका result appear हो जाएगा आप फिर वहाँ से आप उसको print कर सकते हैं तो यह था full criteria अगर आप इसको एक और तरीका है जिसके जरीए आप check कर सकते हैं यह तो running party में था और एक recent announcement बोल कर एक option है वहाँ से भी आप click here for jack exam 2020 result new उसपे click करेंगे तो same उसी page में पहुचेंगे जिस page में है जैसे यह वो तरीका से check करने का rule है यहाँ पर आप देख सकते हैं जो second page में आया था वही page आ गया result of annual secondary examination फिर उसपे click करेंगे जैसे उसपे click करेंगे तो फिर यह वही आपका page आ जाजागा जैसा कि आया था इससे पहले और आपको simply roll code और roll number type करना और submit पे click करना जैसे submit करेंगे आपका result आ जागा फिर वहाँ से आप screenshot ले सकते हैं फिर उसको print भी कर सकते हैं तो यह दो तरीका था जिसके जरीए आप जारखंट का result देख सकते हैं फि करें और हमारे चैनल में बने रहे हैं और जो भी आपको query है वह comment box में टाइप करें और मैं 11-12 पर जब result लेगा तो मैं इसका information दे दूँगा फिर 10 में scrutiny कैसे होता वो भी मैं आपको बताऊंगा ठीक है और इसके लिए आपको आप हमारे चैनल पर बने रहे हैं